नमस्ते, मैं चंद्रशेखर आप सभी को मैं अपने चैनल diligent academy में स्वागत करता हूं। हम लोग बिहार एसएससी के लिए एक मैथ का सीरीज स्टार्ट किए थे, जिसमें हम लोग प्रत्येक दिन बिहार एसएससी में आए हुए मैथ का प्रीवियस क्वेश्चन और उस पर आधारित मैथ का क्वेश्चन कर रहे हैं। चलिए आज उस सीरीज में हम लोग आगे की तरफ चलते हैं। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि आपको सबसे पहले लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलता रहे। चलिए अब हम लोग क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। हमारा क्वेश्चन है, पाइप ए टंकी को सामान्य रूप से दो घंटा में भरता है। टंकी की तली में एक छेद के कारण पाइप को टंकी भरने में 30 मिनट अधिक लगते हैं। यदि पाइप ए को बंद कर दिया जाए तो लीक के कारण टंकी को खाली होने में कितना समय लगेगा। अब देखिए हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है। हमें क्वेश्चन में दिया कि पाइप ए टंकी को सामान्य रूप से दो घंटा में भर सकता है। पाइप ए जो है, पाइप ए टंकी को दो घंटा में भर सकता है। और हमें क्वेश्चन में आगे क्या दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में आगे दिया हुआ कि टंकी की तली में एक छेद होने के कारण पाइप को टंकी भरने में 30 मिनट अधिक लगते हैं। यानी पाइप ए के साथ जब छेद काम कर रहा है तो टंकी को भरने में 30 मिनट अधिक समय लगते हैं, यानी ढाई घंटा का समय लग रहा है। तो देखिए हम छेद को मान लेते हैं खाली करने वाला पाइप, छेद जो है पानी खाली करने का काम कर रहा होगा, तो हम छेद को मान लेते हैं खाली करने वाला पाइप बी। तो देखिए ए के साथ, ए के साथ जब बी काम कर रहा है, ए के साथ जब बी काम कर रहा है तो कितना समय लग रहा है, ढाई घंटा का समय लग रहा है। ढाई घंटा को हम लिख सकते हैं पाँच बटा दो घंटा लिख सकते हैं। अब देखिए हम यहाँ माइनस क्यों लगा रहे हैं, क्योंकि बी जो है छेद है और छेद जो है टंकी से पानी खाली करने का काम करे, यानी निगेटिव काम करे, इसलिए हम यहाँ निगेटिव का सिंबल लगा रहे हैं। अब देखिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, इन दोनों समय का हम एलसीएम निकालेंगे। तो देखिए दो घंटा और पाँच बटा दो घंटा का अगर हम एलसीएम निकालेंगे, दो घंटा और पाँच बटा दो घंटा का अगर हम एलसीएम निकालेंगे तो एलसीएम हमारा क्या निकल के आ जाएगा, एलसीएम निकल के आ जाएगा दस। अब देखिए हम टंकी की धारिता मान लेते हैं दस यूनिट, टंकी की धारिता मान लेते हैं दस यूनिट। अब देखिए जब दस यूनिट पानी, जब दस यूनिट पानी ए भर रहा है तो कितना समय लग रहा है, दो घंटा का समय लग रहा है। और जब दस यूनिट पानी ए के साथ, ए के साथ बी मिलकर जब भर रहा है तो कितना समय लग रहा है, पाँच बटा दो घंटा का समय लग रहा है। तो देखिए हम यहाँ से दोनों का एफिशिएंसी निकाल सकते हैं। देखिए ए जो है दो घंटा में अगर दस यूनिट पानी भर रहा है तो एक घंटा में कितना भर रहा होगा, पाँच यूनिट। और ए के साथ जब बी काम कर रहा है तो दस यूनिट पानी भरने में कितना समय लग रहा है, पाँच बटा दो घंटा। यानी एक घंटा में दोनों मिलकर कितना पानी भर रहे होंगे, एक घंटा में दोनों मिलके चार यूनिट पानी भर रहे होंगे। अब देखिए ए जो है एक घंटा में पाँच यूनिट पानी भर रहा है और जब ए के साथ बी काम कर रहा है तो एक घंटा में चार यूनिट ही पानी भर रहा है। इसका मतलब क्या होगा कि ए जो है पाँच यूनिट पानी भर रहा होगा, उसमें से बी जो है एक यूनिट पानी खाली कर दे रहा होगा। यहाँ से बी का इफिशियंसी क्या निकल के आ गया, यहाँ से बी का इफिशियंसी निकल के आ गया एक यूनिट। बी का इफिशियंसी क्या निकल के आ गया, बी का इफिशियंसी निकल के आ गया एक यूनिट। अब देखिए हमसे पूछ रहा है कि लीक द्वारा टंकी को खाली करने में कितना समय लगेगा।
लीक हमारा क्या है, बी है, और बी का इफिशियंसी क्या है, एक यूनिट, यानी बी जो है एक घंटा में एक यूनिट पानी खाली कर रहा है और टंकी का इफिशियंसी कितना है, दस यूनिट, यानी दस यूनिट पानी खाली करने में एक यूनिट के इफिशियंसी के साथ कितना समय लग जाएगा, दस घंटा का समय लग जाएगा। यानी लीक द्वारा टंकी को खाली करने में कितना समय लग जाएगा, दस घंटा का समय लग जाएगा। हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, हमारा आंसर निकल के आ गया दस घंटा। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया चार घंटियाँ तीन आठ बारह पंद्रह मिनट के अंतराल पर बजती है, वे एक साथ बजने लगी, फिर कितने समय बाद वे एक साथ बजेगी। तो देखिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, जो हमारा समय अंतराल दिया हुआ है हम उस समय अंतराल का एलसीएम निकालेंगे। देखिए हमारा समय अंतराल क्या दिया हुआ है, हमारा समय अंतराल दिया हुआ है तीन मिनट, आठ मिनट, बारह मिनट और पंद्रह मिनट दिया हुआ है। तो हम सबसे पहले इन चारों समय अंतराल का हम एलसीएम निकालेंगे। सबसे पहले इन चारों समय अंतराल का हम एलसीएम निकालेंगे। सबसे पहले हम इनका एलसीएम निकालेंगे। अब देखिए एलसीएम निकालने के लिए हम क्या करते हैं, एलसीएम निकालने के लिए सबसे पहले सबसे बड़े नंबर का हम फैक्टर करते हैं। तो देखिए यहाँ सबसे बड़ा नंबर क्या है, पंद्रह है। तो हम सबसे पहले पंद्रह का फैक्टर करेंगे। तो देखिए पंद्रह का फैक्टर क्या हो जाएगा, तीन गुने पाँच हो जाएगा। उसके बाद क्या है, बारह है। तो देखिए बारह का फैक्टर करेंगे तो बारह का फैक्टर क्या हो जाएगा, दो गुने दो गुने तीन, यानी तीन हमारा यहाँ पे है, यानी हमें तीन लेने की जरूरत नहीं है। उसके बाद हम आठ का फैक्टर करेंगे तो आठ का फैक्टर क्या हो जाएगा, दो गुने दो गुने दो गुने दो, दो हमारा दो है, एक दो हमें लेना पड़ेगा। उसके बाद तीन का फैक्टर करेंगे तो तीन का फैक्टर क्या हो जाएगा, तीन हो जाएगा। तो तीन हमारा यहाँ पे है। अब देखिए हम यहाँ गुना कर लेंगे तो हमारा एलसीएम निकल के आ जाएगा। हम यहाँ गुना करेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा, एक सौ बीस मिनट। ये हमारा क्या हो जाएगा, एक सौ बीस मिनट, यानी एलसीएम क्या निकल के आ गया, एक सौ बीस मिनट। अब देखिए हम इस एक सौ बीस मिनट को अगर घंटा में चेंज करेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा, दो घंटा। अब देखिए चारों समय अंतराल का एलसीएम क्या निकल के आ गया, दो घंटा निकल के आ गया। यानी सभी घंटी एक बार एक साथ बजना शुरू हुई तो दो घंटा बाद सभी जो है एक साथ बजेंगी। हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, दो घंटा। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन है एक बैग में पच्चीस पैसे, दस पैसे तथा पाँच पैसे के सिक्के एक इस टू दो इस टू तीन के अनुपात में है। यदि इसमें कुल तीस रुपये है तो पाँच पैसे के सिक्कों की संख्या कितनी है। हमें क्या निकालना है, पाँच पैसे के सिक्कों की संख्या निकालना है। अब देखिए हमें क्वेश्चन में, हमें क्वेश्चन में क्या दिया है, हमें क्वेश्चन में पच्चीस पैसे, पच्चीस पैसे, दस पैसे और पाँच पैसे के सिक्कों का हमें रेशियो दिया है। हमें रेशियो क्या दिया, रेशियो दिया है एक इस टू दो इस टू तीन दिया हुआ है। तो देखिए हमने मान लिया कि बैग के अंदर पच्चीस पैसे के एक सिक्के हैं, दस पैसे के दो सिक्के हैं और पाँच पैसे के तीन सिक्के हैं। तो देखिए बैग के अंदर टोटल जो है अमाउंट कितना बन पाएगा, पच्चीस पैसे का अगर एक सिक्का होगा तो ये कितना हो जाएगा, पच्चीस पैसे हो जाएगा। अगर दस पैसे का दो सिक्का होगा तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा बीस पैसे।
और पाँच पैसे का अगर तीन सिक्का होगा तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा पंद्रह पैसे। हम इसे ऐड करेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा साठ पैसे। अब देखिए अगर हम ये मान के चल रहे हैं, अगर हम ये मान के चल रहे हैं कि बैग के अंदर पच्चीस पैसे के एक सिक्के हैं, दस पैसे के दो सिक्के हैं और पाँच पैसे के तीन सिक्के हैं, तो बैग के अंदर टोटल अमाउंट कितना बन रहा है, साठ पैसा बन रहा है। लेकिन हमें क्वेश्चन में बैग के अंदर टोटल अमाउंट कितना दिया हुआ है, हमें जो है टोटल अमाउंट दिया हुआ है तीस रुपया। हमें टोटल अमाउंट कितना दिया, तीस रुपया। तो देखिए इस तीस रुपया को अगर हम पैसा में चेंज करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, तीन हज़ार पैसा। यानी बैग के अंदर टोटल जो है अमाउंट कितना दिया हुआ है, तीन हज़ार पैसा दिया हुआ है। लेकिन अगर हम ये मान के चल रहे हैं कि पच्चीस पैसे के एक सिक्के, दस पैसे के दो सिक्के और पाँच पैसे के तीन सिक्के हैं, तो बैग के अंदर टोटल अमाउंट कितना बना है, साठ पैसा। यानी इस प्रकार का हम कितना सेट रखें, इस प्रकार का हम कितना सेट रखें ताकि बैग के अंदर तीन हज़ार पैसा बन जाए। तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, उसके लिए हम इस तीन हज़ार पैसा में, तीन हज़ार पैसा में हम भाग देंगे साठ पैसा से। तो देखिए ये साठ से कितने बार में जाएगा, ये साठ से चला जाएगा पचास बार में। यानी इस प्रकार के अगर हम पचास सेट रखेंगे, इस प्रकार के अगर हम पचास सेट रखेंगे तो बैग के अंदर कितना बन जाएगा, तीस रुपया बन जाएगा। तो देखिए हम इस रेशियो में पचास से गुना करेंगे, हम इस रेशियो में पचास से गुना करेंगे तो ये हमारा हो जाएगा पचास। हम यहाँ पचास से गुना करेंगे तो ये हमारा हो जाएगा सौ। हम यहाँ अगर पचास से गुना करेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा, एक सौ पचास। यानी यहाँ से हमारा निकल के आ गया कि उस बैग के अंदर पच्चीस पैसे के पचास सिक्के होंगे, दस पैसे के सौ सिक्के होंगे और पाँच पैसे के एक सौ पचास सिक्के होंगे। तब जाके उस बैग के अंदर कितना होगा, तीस रुपया होगा। अब देखिए हमसे पूछ क्या रहा था, हमसे पूछ रहा था पाँच पैसे के सिक्कों की संख्या। यानी हमारा आंसर यहाँ से क्या निकल के आ गया, एक सौ पचास। यानी उस बैग के अंदर पाँच पैसे के सिक्कों की संख्या क्या होगा, एक सौ पचास होगा। हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, एक सौ पचास निकल के आ गया। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन है पाँच हज़ार रुपया पर दो वर्ष में तीन सौ रुपया साधारण ब्याज मिलता है तो ब्याज की दर क्या है। हमें क्या निकालना है, रेट ऑफ इंटरेस्ट निकालना है। अब देखिए हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में प्रिंसिपल दिया हुआ है। हमें प्रिंसिपल कितना दिया है, पाँच हज़ार रुपया। प्रिंसिपल हमें कितना दिया हुआ है, पाँच हज़ार रुपया। और हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमें टाइम दिया हुआ है। हमें टाइम कितना दिया हुआ है, दो वर्ष का हमें टाइम दिया हुआ है। और हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमें जो है एसआई दिया हुआ है। हमें एसआई कितना दिया हुआ है, तीन सौ रुपया। एसआई कितना दिया है, तीन सौ रुपया। और हमसे पूछ क्या रहा है, हमसे पूछ रहा है रेट ऑफ इंटरेस्ट। अब देखिए यहाँ ब्याज जो काउंट हो रहा है, साधारण ब्याज के दर से ब्याज काउंट हो रहा है। तो साधारण ब्याज में प्रत्येक साल ब्याज क्या मिलता है, बराबर मिलता है। यानी पहले साल अगर हमें प्रिंसिपल का आर प्रतिशत ब्याज मिल रहा है तो दूसरे साल भी हमें प्रिंसिपल का आर प्रतिशत ही ब्याज मिलेगा। तो देखिए हम सबसे पहले ये निकाल लेते हैं कि ये तीन सौ पाँच हज़ार का कितना प्रतिशत है। हम सबसे पहले ये निकाल लेते हैं कि ये तीन सौ पाँच हज़ार का पाँच हज़ार का कितना प्रतिशत है? तो यहाँ से हमारा निकल के आ जाएगा टोटल जो है एसआई प्रतिशत में निकल के आ जाएगा। अब देखिए हम यहाँ से दो जीरो से दो जीरो काट सकते हैं, हम इस एक जीरो से एक जीरो को काट सकते हैं, हम पाँच से अगर तीस को काटेंगे ये कितने बार में जाएगा, छः बार में। यानी यहाँ से टोटल जो है एसआई हमारा क्या निकल के आ गया, टोटल हमारा एसआई निकल के आ गया छः प्रतिशत। अब देखिए दो वर्ष में छः प्रतिशत का ब्याज मिल रहा है और यहाँ जो है एसआई के दर से ब्याज काउंट हो रहा है, तो एसआई में हमें प्रत्येक साल ब्याज क्या मिलता है, बराबर मिलता है। यानी पहले साल अगर हमें तीन प्रतिशत का ब्याज मिला होगा तो दूसरे साल भी हमें तीन प्रतिशत का ही ब्याज मिला होगा, तब जाके हमें दो साल में छः प्रतिशत का ब्याज मिला होगा। यानी यहाँ से हमारा रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या निकल के आ गया, यहाँ से हमारा रेट ऑफ इंटरेस्ट निकल के आ गया तीन प्रतिशत वार्षिक। हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, तीन प्रतिशत वार्षिक। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन है मनु तथा भरत की आयु का अनुपात छः इस टू पाँच है तथा उन दोनों की आयु का योग चौवालीस वर्ष है। आठ वर्ष पश्चात उनकी आयु का औसत क्या होगा? हमें क्या निकालना, आठ वर्ष पश्चात उनकी आयु का औसत निकालना है। अब देखिए हमसे पूछ क्या रहा है, आठ वर्ष पश्चात उनकी आयु का औसत पूछ रहा है। तो अगर हम वर्तमान का औसत निकाल के अगर हम उसमें आठ वर्ष ऐड कर दे तो हमारा निकल के आ जाएगा आठ वर्ष पश्चात का हमारा औसत निकल के आ जाएगा। तो देखिए हम औसत कैसे निकालते हैं, औसत निकालने के लिए हम क्या करते हैं, आंकड़ों का योग करते हैं और उनके संख्या से भाग देते हैं तो हमारा क्या निकल के आता है, औसत निकल के आता है। अब देखिए हमें क्वेश्चन में वर्तमान के आयु का हमें योग दिया हुआ है और यहाँ लोग कितने हैं, दो लोग हैं। तो देखिए योग में अगर हम दो से भाग देंगे तो यहाँ से हमारा क्या निकल के आ जाएगा, वर्तमान का औसत निकल के आ जाएगा। देखिए वर्तमान का औसत क्या हो जाएगा, वर्तमान का वर्तमान का औसत क्या हो जाएगा, वर्तमान में योग कितना है चौवालीस वर्ष, वर्तमान में योग कितना है चौवालीस वर्ष और यहाँ लोग कितने हैं, दो लोग हैं, यानी औसत कितना हो जाएगा, औसत हो जाएगा बाईस वर्ष। तो हमसे पूछ क्या रहा है, हमसे पूछ रहा है आठ वर्ष पश्चात, यानी आठ वर्ष आठ वर्ष बाद का हमसे औसत पूछ रहा है, आठ वर्ष बाद का हमसे औसत पूछ रहा है। तो आठ वर्ष बाद का औसत क्या हो जाएगा, अगर हम वर्तमान के औसत में अगर आठ वर्ष ऐड कर देंगे तो आठ वर्ष बाद का औसत निकल के आ जाएगा, यानी आठ वर्ष बाद का औसत हो जाएगा बाईस प्लस आठ, यानी ये कितना हो जाएगा तीस वर्ष। हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, तीस वर्ष निकल के आ गया। आठ वर्ष पश्चात दोनों की आयु का औसत क्या होगा, तीस वर्ष होगा। हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, तीस वर्ष निकल के आ गया। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन है बीस प्रतिशत की छूट पर किसी इलेक्ट्रॉनिक ऑर्गेनाइजर की कीमत सौ रुपया है तो इसकी वास्तविक कीमत क्या है। हमें क्या निकालना है, इसकी वास्तविक कीमत निकालना है। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, इस बीस प्रतिशत को हम फ्रैक्शन में चेंज करेंगे। सबसे पहले इस बीस प्रतिशत को हम फ्रैक्शन में चेंज करेंगे, बीस प्रतिशत को फ्रैक्शन में चेंज करेंगे, ये क्या हो जाएगा, एक बटा पाँच हो जाएगा। तो देखिए हम यहाँ से वास्तविक कीमत और डिस्काउंट देने के बाद का कीमत का हम रेशियो निकाल सकते हैं। देखिए अगर इसका वास्तविक कीमत अगर पाँच यूनिट होगा तो पाँच पे एक का डिस्काउंट देने के बाद इसका जो है कीमत क्या हो जाएगा, चार यूनिट हो जाएगा। अब देखिए डिस्काउंट देने के बाद कीमत हमें क्वेश्चन में क्या दिया, सौ रुपया, और यहाँ जो है डिस्काउंट देने के बाद का कीमत क्या निकल के आया, चार यूनिट निकल के आया। यानी इस चार यूनिट का वैल्यू हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, चार यूनिट का वैल्यू हमें क्वेश्चन में दिया है सौ रुपया। तो हम यहाँ से पाँच यूनिट का वैल्यू निकाल सकते हैं। देखिए चार यूनिट का वैल्यू सौ रुपया है तो एक यूनिट का वैल्यू क्या हो जाएगा, पच्चीस रुपया। तो पाँच यूनिट का वैल्यू क्या हो जाएगा, पाँच यूनिट का वैल्यू हो जाएगा एक सौ पच्चीस रुपया। यानी उसका वास्तविक कीमत क्या होगा, उसका वास्तविक कीमत होगा एक सौ पच्चीस रुपया। हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, एक सौ पच्चीस रुपया निकल के आ गया। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन है एक दिए गए सप्ताह में बृहस्पतिवार, शुक्रवार तथा शनिवार का औसत तापमान अड़तीस डिग्री सेंटीग्रेड था, जबकि इसी सप्ताह के लिए शुक्रवार, शनिवार तथा रविवार का औसत तापमान उनचालीस डिग्री सेंटीग्रेड था। यदि रविवार का तापमान चालीस डिग्री सेंटीग्रेड था तो बृहस्पतिवार का तापमान कितने डिग्री सेंटीग्रेड था। हमें क्या निकालना है, बृहस्पतिवार का तापमान निकालना है। अब देखिए हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में बृहस्पतिवार, शुक्रवार और शनिवार का हमें औसत तापमान दिया हुआ है। तो हम यहाँ से तापमान का योग निकाल सकते हैं। तापमान का योग निकालने के लिए हम क्या करेंगे, औसत में दिन की संख्या से हम गुना करेंगे। देखिए यहाँ कौन कौन सा दिन है, बृहस्पतिवार, बृहस्पतिवार, शुक्रवार और शनिवार। देखिए दिन का संख्या कितना है, तीन है, और हमें औसत कितना दिया है, अड़तीस डिग्री सेंटीग्रेड। तो हम यहाँ योग निकालने के लिए क्या करेंगे, दिन के संख्या से औसत में गुना करेंगे, यानी अड़तीस में अगर हम तीन से गुना करेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा एक सौ चौदह डिग्री सेंटीग्रेड हो जाएगा। अब देखिए हमें क्वेश्चन में आगे क्या दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में आगे दिया कि इसी सप्ताह के लिए शुक्रवार, शनिवार तथा रविवार का औसत तापमान उनचालीस डिग्री सेंटीग्रेड था। अब देखिए मैं औसत दिया हुआ है तो हम यहाँ से तापमान का योग निकाल सकते हैं। तापमान का योग निकालने के लिए हम दिन के संख्या से औसत में गुना करेंगे। देखिए यहाँ कौन कौन सा दिन है, यहाँ जो है शुक्रवार है, शनिवार है और रविवार है। तो यहाँ अगर हमें औसत तापमान उनचालीस डिग्री सेंटीग्रेड दिया हुआ है तो हम यहाँ से तापमान का अगर योग निकालेंगे तो उनचालीस में तीन से अगर गुना करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा एक सौ सत्रह डिग्री सेंटीग्रेड हो जाएगा। अब देखिए हमें क्वेश्चन में और क्या दिया है, हमें क्वेश्चन में रविवार का तापमान दिया है। हमें रविवार का तापमान कितना दिया है, चालीस डिग्री सेंटीग्रेड दिया है। अब देखिए हमसे पूछ क्या रहा है, हमसे पूछ रहा है बृहस्पतिवार का तापमान। तो देखिए यहाँ कौन कौन सा दिन है, शुक्रवार, शनिवार और रविवार। तो देखिए इसमें से अगर हम रविवार का तापमान माइनस करेंगे तो यहाँ से हमारा क्या निकल के आ जाएगा, शुक्रवार और शनिवार का तापमान निकल के आ जाएगा। अब देखिए यहाँ कौन कौन सा दिन है, बृहस्पतिवार, शुक्रवार और शनिवार। तो हम इसमें से अगर शुक्रवार और शनिवार का तापमान माइनस करेंगे तो यहाँ से हमारा क्या निकल के आ जाएगा, बृहस्पतिवार का तापमान निकल के आ जाएगा। यानी हम यहाँ से लिख सकते हैं बृहस्पतिवार का तापमान निकालने के लिए हम यहाँ से लिख सकते हैं एक सौ चौदह माइनस और ब्रैकेट के अंदर हमारा हो जाएगा एक सौ सत्रह माइनस चालीस। अब देखिए एक सौ सत्रह में से अगर हम चालीस माइनस करेंगे तो ये हमारा कितना हो जाएगा, एक सौ सत्रह में से चालीस माइनस करेंगे तो ये हमारा हो जाएगा सतहत्तर। अब देखिए सतहत्तर अगर हम एक सौ चौदह में से माइनस करेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा सैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड। यानी बृहस्पतिवार का तापमान क्या निकल के आएगा, सैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड निकल के आ गया। हमारा आंसर क्या निकल के आएगा, सैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड निकल के आ गया। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन है पांच लाल तथा चार सफेद जूते हैं। यदि कोई व्यक्ति यादृच्छिक रूप से एक सफेद जूता उठाता है तो यह सफेद होने की प्रायिकता क्या होगी। हमें क्या निकालना है, सफेद होने की प्रायिकता निकालना है। तो देखिए हमें क्वेश्चन में क्या दिया है कि पांच लाल जूते हैं और चार सफेद जूते हैं, यानी यहाँ टोटल जो है कितने जूते हैं, यहाँ टोटल नौ जूते हैं। और हमसे पूछ क्या रहा है, हमसे पूछ रहा है कि अगर एक जूता उठाया जा रहा है, रेंडमली एक जूता उठाया जा रहा है, तो सफेद होने की प्रायिकता क्या होगी। हमसे पूछ क्या रहा है, सफेद होने की प्रायिकता पूछ रहा है। तो देखिए सफेद जूते की संख्या कितना है, सफेद जूते की संख्या है चार और टोटल जूते की संख्या कितना है नौ, यानी प्रायिकता क्या हो जाएगा, चार बटा नौ हो जाएगा। यानी यहां से हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा। सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन यदि दो टंकक पांच मिनट में दो पृष्ठ टाइप कर सकते हैं तो दस मिनट में बीस पेज टाइप करने के लिए कितने टंकों की आवश्यकता होगी। तो देखिए हम इस क्वेश्चन को एमडीएच फार्मूला से बना सकते हैं। हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि दो टंकक पाँच मिनट में पाँच मिनट में दो पृष्ठ जो है टाइप कर सकते हैं। तो हमसे पूछ रहा है कि कितने टंकक दस मिनट में बीस पेज जो है टाइप कर पाएंगे। तो देखिए हम इस इक्वेशन से x का वैल्यू निकाल सकते हैं। हम यहाँ से जीरो से जीरो काट सकते हैं, हम इस दो से दो को काट सकते हैं। यहाँ से हमारा x क्या निकल के आ जाएगा, x निकल के आ जाएगा दस, यानी कितने टंकों की आवश्यकता होगी, दस। हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, दस निकल के आ गया। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा सिंप्लीफिकेशन दिया हुआ है, हम इसे सॉल्व करते हैं। अब देखिए यहाँ हमें क्या दिया है, यहाँ हमें दिया है रूट अंडर सात प्लस चार इंटू रूट तीन दिया हुआ है। तो देखिए हम इसे क्या लिख सकते हैं, हम इसे लिख सकते हैं, हम इसे यहाँ से लिख सकते हैं, हम इसे क्या लिख सकते हैं, हम इसे लिख सकते हैं दो प्लस रूट तीन का होल स्क्वायर लिख सकते हैं, दो प्लस रूट तीन का होल स्क्वायर लिख सकते हैं। अब देखिए ये रूट से बाहर आएगा तो ये हमारा क्या हो जाएगा, दो प्लस रूट तीन हो जाएगा। यानी हम यहाँ से लिख सकते हैं, हम यहाँ से लिख सकते हैं ये हमारा हो जाएगा माइनस रूट तीन प्लस रूट अंडर तीन प्लस, जब हम इसमें आठ से गुणा करेंगे यानी ये रूट से जब बाहर आएगा तो ये हमारा हो जाएगा दो प्लस रूट तीन, और हम इसमें आठ से गुणा करेंगे तो ये हमारा हो जाएगा सोलह, सोलह प्लस आठ रूट तीन हो जाएगा। अब देखिए हम इसे क्या लिख सकते हैं, हम इसे ऐड करेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा, उन्नीस प्लस आठ रूट तीन हो जाएगा। यानी हम इसे लिख सकते हैं, हम इसे लिख सकते हैं, ये हमारा हो जाएगा, हम इसे लिख सकते हैं, इसे लिख सकते हैं चार प्लस रूट तीन का होल स्क्वायर, हम इसे लिख सकते हैं चार प्लस रूट तीन का होल स्क्वायर। अब देखिए ये जब रूट से बाहर आएगा तो ये हमारा क्या हो जाएगा, चार प्लस रूट तीन हो जाएगा। यानी हम यहाँ से लिख सकते हैं, हम यहाँ से लिख सकते हैं रूट अंडर माइनस रूट तीन प्लस ये हमारा हो जाएगा चार प्लस रूट तीन हो जाएगा। अब देखिए माइनस का रूट तीन और प्लस का रूट तीन आपस में कट जाएगा, यहाँ हमारा क्या बच गया, रूट अंडर चार बच गया। देखिए चार को जब रूट से बाहर लाएंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा। यानी यहाँ से हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, दो निकल के आ गया। हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, दो निकल के आ गया। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। अगर क्लास अच्छा लगे तो क्लास को लाइक करिएगा, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और क्लास को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए बाय बाय।